नमस्कार बहुत बहुत स्वागत है आप सब का हमारे इस कारिकरम तेजस्विनी में आपके साथ में हूं ममता चुप्रा किएते हैं कि मानब जीवन मानो तो बहुत जटिल है मानो तो बहुत सरल और इस जीवन की सरलता को परिभाशत करते हैं तमाम वो लोग जो इस समाज को, इस देश को, इस दुनिया को खुबसूरद बनाते हैं इस कोशिश के साथ कि अपने लिए तो सभी जीते हैं लेकिन जो दूसरों के लिए जीते हैं दूसरों के चेहरे पर मुस्कुराहट लाने के लिए दूसरे की जीवन को आसान बनाने के लिए जीते हैं ऐसे लोग विरले ही होते हैं और आज हमारे साथ इस कायक्टर में ऐसी ए मानव जीवन के गहन मूल्यों को समझते हुए और उन्हें आत्मसाथ कर जन कल्याण के जरीए अपने जीवन को समर्पन का अर्थ देने में जुटी है निवेदिता रगुनात भीडे जिने सब प्यार से कहते हैं निवेदिता दीदी जिनोंने 19 साल की छोटी सी उम्र में ही परिवार का त्याक कर विवेकानन केंद्र में आ कर समाझ कल्याण और सेवा को ही अपने जीवन का धे बना लिया पाठन, सादगी, अनुशासे जीवन के मूलेतों दीदी को मातापिता से ही मिले विवेकानन्द केंद्र में इन मूल्यों ने उन्हें मार दिखाया और बन गई जीवन व्रती विवेकानन्द के विचारों को आत्मसाथ करते हुए निवेदिता दीदी ने देश के अलग-अलग हिसों का भ्रमण करते हुए संगठन से जुड़ी जिम्मेदारियों को निस्वार्थ भाव से निभाया एकनात रानाडे जी की छत्रचाया में आपके जीवन को दिशा मिली और आपने अनेग गरीब असहाई लोगों के जीवन को दिशा दिखाई मानव सेवा के लिए किये जा रहे अतुल्निय कारियों के लिए ही विवेका नंद केंद्र को गांधी शांती पुरसकार से नवाजा गया और आपके व्यक्तिकत योगदान को देखते हुए आपको पदमिश्री से नवाजा गया मानव जीवन को अर्थ देने और दूसरों के चेहरों पर मुस्कुराहट लाने के लिए अपना पूरा जीवन समर्पित करने बाली निवेदिता दीदी ही है हमारी आज की तेजस्वनी तौँ आए निवेदिता जी से करते हैं बात इनको प्यार से लोग कहते हैं निवेदिता दीदी बहुत बहुत स्वागत है हमारे इसकारिक्रम बे आपका नुपस्टे आपने 19 साल की बहुत बाली सी उमर होती है जब हर युवा के मन में बड़े सपने होते हैं, जीवन को जीने की एक इच्छा होती है, एक ललक होती है लेकिन वो एक ऐसी उम्र थी जिस समय आपने सोचा कि यह सब त्याक कर विवियकानंद केंद्रा को जॉइन किया जाए इस सोच के साथ आगे बढ़ा जाए कैसे निरने लिया, किस चीज़ ने आपको प्रेरित किया इतने बड़े निरने को जीवन में लेने के लिए जो आपने कहा ना कि हर एक का सपना होता है, तो मेरा तो यही सपना था यह सपना था, यही जीवन मुझे जिना था और इसलिए मैंने यह निरने लिया अब यह निरने कैसे आया मन में, तो मैं यह कह सकती हूँ कि मुख्य रुप से जो घर के समस्कार होते हैं, याने माता पिता के समस्कार, परिवार का वातावरन, मेरे घर में जिस प्रकार से बहुत पुस्तक मेरे पिता जी लाते थे, और हमें पढ़ने का शोग भी उन्होंने निर्मान किया था, रोज जब एक खाना कम से कम मेरे घर में हम सब लोग मिलकर खाते थे, मेरा परिवार बहुत बढ़ा था, हम 10-12 लोग तो होते ही थे हमेशा, आने जाने वाले भी बहुत होते थे, लेकिन रात का खाना सब मिलकर खाते थे, तो जब सब मिलकर बैठते थे तो सारी दिन भर की जो जो हुआ, फिर मेरे पिता जी कुछ-कुछ बाते बताते थे, तो यह जो एक समाज का मन समझना या अपने राष्ट्र के बारे में एक जागरुकता लाना, यह सारा घर में सहजता से हो रहा था, और इसलिए मुझे, और जो मैं पढ़ती भी काफी थी, तो जब मैं 11 की शिक्षा में थी, तो मुझे लगा अभी बस शिक्षा बहुत हो गई, अभी मैंने कुछ काम करना चाहिए, और उसी समय सुधाई वसे मैंने विवेकानन्द केंदर के बारे में पढ़ा, कि विवेकानन्द केंदर ऐसे युवक युवतियों को, जो अपना जीवन समर्पित कर काम करना चाहते है, उनको प्रशिक्षन डेकर भारत के अलग-अलग भागो में, कोने में, ग्रामीन क्षित्र में, जनजाती क्षित्र में भेजते हैं, तो मुझे लगा ये एकदम मेरे लिए सही है, फिर मैंने जाके मेरे पिता जी को बताया, लेकिन उ उनको केंद्र के बारे में पता था, इसलिए उन्होंने कहा वहाँ तो कम से कम पद्वी प्राप्ता करना है, तब ही जा सकते है, अभी सुधाईवसे मेरी पढ़ाई बहुत जल्दी हुई, और उस समय वो 11 वी का मेट्रिकुलेशन होता था, तो उसके बाद सिर्फ तीन बर करना है, फिर मुझे वहाँ से खताया कि श्री एकनाज जरानडे आएंगे, वो आपका इंटर्व्यू लेंगे, आप नाकपुर जाईए, मैं वर्दा में रहती थी, फिर मैं गई, इंटर्व्यू दिया, तो उन्होंने कहा तुम तो बहुत छोटी हो, क्योंकि जब इन्हो तो उन्होंने कहा कि तुम ऐसा करो, दो-तिन बरस के बाद आओ, मैंने कहा, आप मुझे नहीं लेंगे, तो मैं और कहीं जाओंगी, तो उन्होंने पूछा, कहा जाओंगी, मैंने कहा, मैं बाबाम ते के इसमें जाओंगी, तो वो हसने लगे, वो कहे कि तुम चाहे जो तुम्हारे घर आऊंगा माता-पिता से मिलूंगा और वो सच में आये वो मेरे माता-पिता से मिले मेरे पिता जी ने भी पूछा फिर उस समय कि एकना जी मुझे पूछ रहे मैं क्या बता हूं मैंने कहा हां बोलिये फिर उन्होंने कहा तुम्हें MSC PhD नहीं करना है क्योंकि मैं बहुत अच्छी स्टूडन थी यानि मुझे ओपन मेरिट स्कॉलर्शिप मिलती थी मेरी सारी पढ़ाई उसमें हुए फिर मैं हमेशा फर्स्ट आती थी कॉलेज में और यानि रैंक तुरन जा सकूँ मैं जाना चाती हूँ यानि आप और पक्का मन बना लिया था कि मैरे को तो यही रास्ता चुन्ना और मेरा भग्य है था कि मेरे माता-पिता कभी बाधा नही बने यानि माक्य आखों में तो आसु आये जब एकनाजीशी ने पूछा कि आप सच में इसको जाने दे रहे तो आखों में आसो आए लेकिन उन्होंने कभी मेरे मारगों में बाधा नहीं बने मुझे रोका नहीं आपने एक बहुत बड़ी बात कही है कि हम सब लोग मिलकर बैठ के खाना खाते थे सब बाते करते थे पिताजी किताबे लाती थे वो आप पढ़ा करते थे जिन से आपका एक सोच बन गई कितना जरूरी होता है ये परिवार में सबका मिलना जुलना सबका एक बार बैठ कर खाना क्योंकि आजकल हम देखते हैं कि यह सब कहेंना कि खत्म हो रहा है ऐसे कौन से उदाहरन है आपके माता पिता जब आपको बड़ा कर रहे ते उस समय के दौर के जो आपके विक्तित्व को जिनको बनाने में बड़ा गहरा रोलादा किया एक तो ऐसा है कि मेरे घर में हर गुर्वार को शाम को एक भजन होता था आदे घंटे का जिसमें संतत उकाराम, संत द्यानेश्वर, संत कबीर इनके भजन होते थे और फिर बाद में प्रसाद होता था पांच बरस तक बच्चे को चूटती उसके बाद उसने भजन में बैठन कितनी भी नीन दाए कुछ भी हो चाहे हमारी पब्लिक एग्जामिनेशन हो कुछ भी हो पिता जी कहते थे कि तुम्हें पता है आज गुर्वार है भजन का समय है पढ़ाई पहले करनी थी यानुशासन पूरा था एकदम तो बैठना है फिर वहां बैठते समय फिर कभी- करते थे छुटियों में जैसे समर हॉलिडेज जो होते है उसमें वह कोई पुस्तक लेते थे कभी रामायन कभी भागवत और फिर वह पढ़के हमें सुनाते थे तो हमी नहीं आसपास के सारे बच्चे आते थे तो वह एक होता था दुसरा मैंने देखा कि मेरी मां जैसे उन पहनती थी महाराष्ट्र में जो पहनते हैं तो दो अदल वदल के घर में पहनना और एक बाहर जाने के लिए लेकिन फिर भी याने जैसे मुझे उर्दू सिखना था तो मेरे पिता जी ने कभी ना नहीं बोला अफकोर्स मैं एक दिन वहां गिर गई क्योंकि वह कक्षा बह मेरा पाउ कट गया और फिर वह मेरा बंध हो गया फिर मेरे बेहन को संगित सिखना था पिर बाद में मुझे ड्रॉइंग सिखना था तो इन सब के लिए वह पैसा निकालते थे जबकि मेरे पिता-जी पोस्ट ओफिस में काम करते थे याने और जब मैंने कहा कि मैं लेकिन आइसे सपने होते थे कि यानि ये करो या फिर चर्चाएं होती थी मेरे पिता जी कभी भी किसी को मदद करने के लिए तयार रहते थे वो ही चपल वो बार-बार सिला-सिला के पहनेंगे तो यह जो था कि जीवन में धन जरूर जरूरी है लेकिन उसकी एक मर्यादा है जीवन में प्राप्त करने जैसी और बहुत अच्छी बाते हैं, ये उनके जीवन से समझ रहा था तो यानि की एक तरीका ये भी होता है, इसको समझने का कि जीवन के मूले हैं, वो सही होने चाहिए, पैसा है लेकिन उसका खर्च कहां कैसे करना चाहिए, सीमिज जरूरतों के हिसाब से ये दिशा तैय करनी बहुत जरूरी है एक लेकिन एक बात समझत होती है निवीता दीदी कि जब हम एक सोच लेते हैं, ये राह पकड़नी है, राह तों पकड़ लेते हैं, लेकिन राह पर आने के बात पता चलता है कि ये तो इतने भी आसान नहीं थी आपको भीकभी ऐसास हुआ ट्रेनिंग हुई होगी आपकी भी और वो ट्रेनिंग भी आसान नहीं होगी शायद मैं बहुत जल्दी गई वो भी कारण होगा मुझे ट्रेनिंग या काम करते समय मुझे ऐसा कभी लगा नहीं कि मैं मेरे मारग को छोड़ दूं क्या लेकिन एक बार ऐसा जरूर लगा था वो कारण ऐसा था कि मैं घर गई थी याने मेरी बीच में तबियत खराब हो तो मेरा पोस्टिंग तो अरुना चल प्रदेश में हुआ था वो कैंसल करके एकनाज जी ने कन्यकुमारी में पोस्टिंग किया तो मेरे पिता जी को पता चला कि दो तिन बार दवा लेने के बावजुद भी वो किड्नी की समस्या ठीक नहीं हो रही है तो उन्होंने एकना में चली जाओंगी तो मेरे विवाह के लिए पिता जी ने जो भी पैसा रखा होगा क्योंकि मेरे बाद तीन भाई और एक बहन थे और पिता जी मैं जाने के देड़ बरस में रिटार होने वाले थे तो सबका कहिना था कि आपने नोकरी करनी चाहिए जौब करना चाहिए प भाई का कॉलेज फरजी निकला फिर वो बहुत कुछ समस्या हुई मुश्किले आ गई याने उसकी पढ़ाई पूरी नहीं हुई तो जब मैं घर गई तब मैंने घर की स्थिती ऐसी देखी कि पिता जी रिटार हुए है और घर चलाने के लिए उनको पोस्टल इंशूरंस अगरे लेकर वो घर घर जाते है टूशन ले रहे है फिर मुझे थोड़ा बुरा लगा कि मुझे लगा कि नहीं शायद मैंने घर में अभी मदद करनी चाहिए अभी जैसे यह जो जीवन व्रती करके मैं गई तो हमारा कुछ वेतन होता नहीं है यानि हमारा जो खर्चा है वो सिर्फ हमें मिलता है यानि जैसे अभी मुझे किसी को कुछ प्रेजेंट भी देना है तो मेरा करके ऐसा कोई पैसा नहीं होता है तो उस समय एक पुने के कोई लेपरसी यानि कुछ रोगियों के लिए सेवा करने वाले किसी संस्था की जाहिराता ही थी निउस्पेपर म और उसमें ऐसा लिखा था कि आपको 800 रुपया वेतन दिया जाएगा खाना पिना रहना सब हो जाएगा यानि वो उस समय के यानि अभी यह होगा नया 1980 वगरे तो मुझे लगा यह अच्छा है ज्यादा से ज्यादा मुझे 100 रुपया लगेगा मैं 700 रुपया पिता जी को बेच सकती हूं तो मैंने जाके मेरे मा को बताया कि मैं केंद्र से आ जाती हूं मैं वहां जाके काम करती हूं यानि मुझे सेवा करने की मेरी इच्छा भी पूरी होगी और मैं थोड़ा घर में भी मदद कर सकूंगी तब मेरे मा ने मुझे जवाब दिया कि यदि तुम्हे विवेकानंद केंद्र अच्छा नहीं लगा है, तुम वापस आजाओ, फिर क्या करना है यह हम देखेंगे, लेकिन यदि तुम्हें केंद्र सही लगता है, तो तुमने हमारे लिए जो एक पग सामने डाला है, वो पीछे मत डालो, आज थोड़ी समस्या है, निश्चित है, लेकिन एक बार तुमारे तीन भाई काम करने लग जाएंगे, तो पैसे का क्या करना है, समझेगा नहीं, इसलिए तुम चिंता मत करो, बहुत बड़ी बात कही हो, बहुत बड़ी बात, यानि मा हमेशा में, उनके आखों में आसु आते थे, मैं जाती थी, तो मुझे पहु जो होना होता है, ये कहिना कहीं, आपका जीवन भी सपर्श दिखाता है, जिस पर हम बात करेंगे, लेकिन फिलाल यहां रुकेंगे, एक ब्रिक के लिए आप देखते रहें ती जैसे नहीं कुपोशन से जंग जरूरी है, बच्चों और महिलाओं की मुस्कान जरूरी है अगर आप एकाज व्यक्ति को भी कुपोशन से भाहर लाते हैं, मतलब हम देश को कुपोशन से भाहर लाते हैं पोशन के ये पांच आधार, जो बनाए खुशाल परिवार सही पोशन और टीका करण जरूरी, बच्चे के पहले एक हजार दिन में सही पोशन और टीका करण जरूरी एनीमिया से लडाई, बच्चे और महिलाओं में होन की कमी ना आने दें डाइरिया से लडाई, बच्चों को O.R.S का घोल पिलाएं और जिंक टाबलिट्स खिलाएं स्वच्छता और साफ सफाई, शोचाले का उजित इस्तिमाल, मलका सही निप्टान, समय समय पर हाद धोएं बच्चों और माओं को दे, संपूर्ण और पॉष्टि का हार ब्रेक के बाद एक बाद फिर आपका स्वागत, आप देख रहे हैं ते जस्विनी और आज हमारी ते जस्विनी है निवेदिता भीडे जो विवेकानन्द केंद्र कन्या कुमारी की वाइस प्रेजिडेंट है, निवेदा दीदी आप ने अपने जीवन के बार में बताया कैसे आप इस राह पर आई, लेकिन विवेकानन जी के विचारों से आप बहुत प्रभावित हुई, ऐसे कौन से खास विचार थे विवे विवेकानन्द को तब नहीं पढ़ा था, एक तो जैसे मैंने बताया घर के संस्कार, और मैंने स्वामी रामतिर्था के बारे में बहुत पढ़ा था, उनका जो पूरा पूरा कंप्लीट वर्क्स है, वो हमारे घर में था, स्वामी जी के बारे में बस उतना ही पता था, कि वो वहाँ गये, उन्होंने वहाँ सिस्टर्स और ब्रदर्स आफ अमेरिका कहा, और उनकी एक शिश्य भगिनी निवेदिता थी, इतना पता था, और मेरा भी नाम निवेदिता, पिताजी ने रखा था, मुझे तो कुछ सेवा कार्य करना था, और विवेकानन्द केंद्र वो सेवा कार्य कर रहा है, इसलिए मैं वहाँ गई, लेकिन वहाँ जाने के बाद सुदई वसे, जब मेरा प्रशिक्षन चल रहा था, जैसे मैंने बताए ना थोड़ा किड्नी की समस्या हुई थी, तो बीच में मुझे कुछ यानि तीन हफता वगरे, डॉक्टर ने बेड यसान है, शौक नहीं, ऐसी आने मा मजा कर दी थी, तो मैंने उस समय स्वामी जी का पूरा कंप्लिट वर्क्स पढ़ा, और वो मेरे लिए बहुत अच्छा अनुभरा, यानि जनरली बीमारी में हम थोड़े नीचे आ जाते हैं मन से, शरीर से, लेकिन मैंने वो पूरा पढ यानि उस समय मैंने पढ़ा था, बाद में जो हमारे अध्यक्षय मानन या परमेश्वरण जी है, उन्होंने मुझे बताना शुरू किया, कि तुम कुछ लिखो, केंद्र का एक युवा भारती करके मासिक है, फिर मैंने उसमें थोड़ा लिखना शुरू किया, और फिर जै अध्यक्षेत्र में काम कर रहे है, तो वहाँ जिस सखोलता से विचार करते हुए हमने कार्य करना चाहिए, उस दुरुष्टी से फिर अध्यन करते हुए काम के लिए आवश्यक, यानि कार्य करताओं के लिए आवश्यक या एक सही सोच हो उसके लिए आवश्यक, मैंने ल पिर काफी लिखना शुरू हो गया आप बहुत सारे ऐसे काम भी आपने किया है जो जन कल्यान के काम है खास्ताव पर जन जाती लोगों के बीच जाकर आप रही है वहां पर आपने काम किया है एक तरीके से जब आप अपने आपको जैसे आप जीवन व्रती हैं तो जब आप ले लेते हैं इसमें बहुत निशासन के साथ साथ बहुत कुछ ऐसा होता है जिसको मारना नहीं कहूंगी मैं लेकिन उनसेआपको फिर वहां मेरा जफिर जाना शुरू हो गया, और एक ऐसा है कि जिसको भी हम कुछ पढ़ाना चाहते हैं, पहले हमने उनको समझना है, उनको अपनाना है, स्विकरना है, उसके बाद ही हम सही रूप से कुछ पढ़ा सकते हैं, तो मैं यह एकनाजी ने पहले ही केंदर के कार्य करताओं को यह बताया था, कि आप पहले अपने लोगों को अरुनाचल में समझो, और जब वो अपने हो जाएंगे, तभी आप सही रूप से उनको पढ़ा सकते हैं, यह ऐसा नहीं है कि मैं पढ़ी लिके आई हूँ, और आप जन जाती के हैं, मैं आपको पढ़ाऊंगी, इस भाव से हम कभी किसी का भला नहीं कर सकते हैं, तो यह जो एकनाच जी का था, इसलिए जब मेरे पास यह दाई तो आया, और मैं वहाँ जाने लगी, और उनके साथ रहने लगी, तो पता नहीं, सच में हम कुछ पढ़ा सकते हैं या नहीं, लेकिन जन जाती या ग्रामीन लोगों के जीवन से मैंने बहुत कुछ सिखा, याने उनमें जो एक आत्मी आता है, इतनी सहज है, सादगी बहुत है, सादगी है, आत्मी आता है, कितनी भी कठिनाई आये, वो बहुत सहजता से हस सकते हैं, तो एक तो उनके हसी, दुसरा ऐसा है कि जिसको हम अपने के मूल्य कहेंगे, ये मूल्य आज भी अपने जैसे जनजाती के जीवन में दिखते है, जैसे उधार नार्त, मैं एक घटना बताने के लिए कि कितना सिखने जैसा है, मैं एक बार एक गाउ में गई थी, याने मैं शिक्षा के साथ साथ अरून जोती करके हमारा एक सेवा कर थे, तो जब वहाँ गए तो वहाँ हमें शाम को पहुंचे, तो वहाँ जो गाउ बुड़ा होते है, उनके घर गए, तो उनका जो इसा चांग घर होता है, याने जैसे आग होती है, और बांबु का घर होता है, तो उसके चारों बाजू में बैठ ते हुए, फिर गप्पे लगाते हुए, खाना खाते हुए, सब गप्पे हुई, दुसरे दिन का प्रोग्राम सब उन्होंने बताया, और उसके अनुसार दुसरे दिन सबेरे, हम वहां का जो हायर सेकंडरी स्कूल था, वहां गए, तो जब वहां जा रहे थे, तो हमने देखा कि जो दसवी, 11, 12 के हात में वह बड़े बड़े दाव लेकर बाहर आ रहे, दाव याने छुरा, बहुत बड़े, तो यह हात में लेकर वह बाहर आ रहे, तो हमें बड़ा आश्चर्य हुआ, कि यह क्या हो गया, यह क्यों ऐसे आ रहे, लेकिन वह शानत थे, कोई चिला रहे थे, ऐसा नहीं है, फिर हम अंदर गए तो प्रिंसिपॉल ने बताया कि देखिए इस गाव में दो घर जल गए इसलिए आज कारेकरम नहीं हो सकता है तो हमने का ठीक है तो हम वापस आये फिर बाद में 11 बजे जो विलेज एल्डर्स थे उनके साथ एक बैठक थी तो फिर से हमें थोड़ी देर के बाद एक संदेशा आया कि देखिए यहां दो घर जल गए इसलिए आज वो हो नहीं सकता है मैंने का ठीक है फिर बाद में 3 बजे एक मात्रु सम्मेलम था सारे गाउं की माताओं को लेकर तो फिर से हमें वो ही बताया गया कि आज दो घर जल गए तो वो माताओं की एक अलग बैठक है इसलिए आज वो कारेकरम नहीं होगा हम ने कहा ठीक है लेकिन मैंने उनको बताया मैं जानना चाहती हूं कि हो क्या रहा है दो घर जल गए तो यह सारा क्यों चैंसल हुआ है यहने क्या हो रहा है तो उन्होंने मुझे बताया कि अरे आपको पता नहीं फिर उन्होंने कहा कि यह जो बच्चे गए वो बांबू तोड़कर आएंगे जंगल से किसे ने अपना ट्रक उनको दे दिया फ्री वो उसमें लेकर आएंगे गाव के जो एल्डर्स है वो सारा कॉट डूंगी और ऐसा करते हुए आप कलपना किजिए जिवन तसमाच क्या होता है कि 24 अवर्स में उनको वेल फरनिष्ट घर मिल गए दोनों इसको अपने महिलाओं के साथ भी आपके अनुभव क्या कहते हैं दिखिए अपने देश में जो भी कुछ अइतिहासिक कारण है महिलाओं के स्थिति गडवड़ा गई यह सही है लेकिन तत्वतहा अपने देश में महिला को नीचे नहीं देखा जाता है इसके तरप देखने का अपना जो दुरुष्टिकों है, वो एकात्मा है, याने जैसे शरीर में अनेक अवयोग है और हरेक अवयोगा अपना प्रयोजन है, तो जैसे brain महत्वका है, heart महत्वका है, kidney महत्वकी है, liver महत्वका है, इसमें कोई मतलब नहीं है उसी प्रकार परिवार में या समाज में स्त्री और पुरुष दोनों का भी अपना-पना स्थान है लेकिन जैसे ब्रहदार अन्यक उपनिश्द में यादनेवल के कहते हैं, कि पुरुष और स्त्री दोनों मिला कर ही वह याने पती और पत्नी वो कहते है एक्चुली पती और पत्नी ये दाने के द्वीदल जैसे होते हैं तो इसमें कम ज्यादा की कोई बात नहीं है, तो एक तो स्त्री और पुरुष ये एक दूसरों के शत्रुत्व या विरोधी इस भाव से इसका मुल्यांकन करना ही नहीं चाहिए यह मैंने महिलाओं के साथ काम करते हुए बहूत अच्छी तरह से समझा, पूरा समाज जो है वो परस पर जुड़ा हुआ है तो महिलाओं की समस्या है यह महिला की नहीं है यह समाज की समस्या है और इसलिए यदि उस समस्या को हमें ठीक करना है तो पूरे समाज को संबोधित करना है पूरे समाज का प्रबोधन करना है याने अपना जो एप्रोच होना है वो इंटिग्रल होना है महिलाओं के साथसा हम युवाओं की बात भी करते हैं, खासव पर गता है नाछ युवाओं को आप क्या संदेश देना चाहेंगे? आज भी अपना युवा अच्छे विचारों को बहुत अच्छा प्रति साथ देता है सिर्फ हमें उनके पास पहुँचने का तरीका ध्यान में आना है हम बहुत उनको उपदेश देते हुए जाएंगे तो नहीं होगा क्योंकि आज का युवा ये सोचने वाला है ये पड़ा लिखा है उसको बहुत जानकारी प्राप्त है और वो सामने आदर्श चाहता है वो सच में गहराई से सोचना चाहता है यदि हम ऐसा नहीं देंगे तो फिर वो इधर उधर निकल जाता है तो यदि योग्य रिती से उसके पास पहुशते है तो युवा बहुत अच्छा प्रतिसात देता है और विवेकानन्द केंद्र की जो बहुत सारी गतिविदियां है चाहे ग्रामिन क्षेत्र में जनजाती क्षेत्र में या शहरों में इसमें सारा युवाओं का ही बहुत अच्छा सहुभाग होता है यानि जैसा स्वामी विवेकानन्द कहते थे न कि माइफ इस इंद यंगर जन्रेशन दे यंग जन्रेशन इसलिए हमने युवाओं के साथ काम करने के कारण मैं तो कभी निराश नहीं होती हूं मुझे तो लगता है कि आने वाली पीडी ज्यादा प्रामानिक है और ज्यादा प्रतिसाथ देने वाली है यह जो आपको देखकर जहन में एक आता है कि बहुत सरल साथ की वाला और अनुशासित जीवन जिया है दीदी ने बहुत मुश्किल होता है क्या यह अनुशासन को अपनाना नहीं मैं एक बताती हूँ कि यदि हम अपने आत्मशक्ति को प्रवाहित करना चाहते हैं तो शरीर और मन यह जितना अनुशासन में रहता है आत्मशक्ति स्वतंत्र हो जाती है प्रवाहित हो जाती है तो यह तंत्रा स्वामी वेक अनंद भी बार बार कहते थे अपनी जो सारी आश्रम व्यवस्ता है उसका भी सारा आधार सैयम है और जीवन में कुछ भी प्राप्त करना है उसका आधार सैयम है अनुशासन है और यह एक बार समझ में आ गया तो युवा भी अनुशासित होत Namaskar.